एक कहावत है, अपना हाथ जगन्नाथ। इस कहावत को चरितार्थ कर रहे हैं फतुहा के प्रखंड के किसान लोग, जिन्होंने अपने श्रमदान से चार किलोमीटर का बांध बनाने को तैयार हो चुके हैं और काम भी शुरू हो चुका है। हर घर से चंदा बिहरी करके, उसके साथ साथ श्रमदान करके ये लोग जो काम सिंचाई विभाग को करना चाहिए, लेकिन सिंचाई विभाग के उदासीन रवैया के कारण परेशान होकर किसान इस बार अपनी फसल को बचाने के लिए खुद से चंदा करके काम शुरू कर रहे हैं। देख सकते हैं ये जो बांध बनाया जा रहा है, ये मिट्टी से काट कर बांध को, ये कठौतिया नदी का तटबंध है और इसको बना बांध बनाया जा रहा है। और ये किसी सरकार के फंड से नहीं बल्कि किसान अपने चंदा करके उसके साथ साथ श्रम दान करके लगे हुए हैं। किसान के हर परिवार के लोग, छोटे हो या बड़े, बूढ़े, महिला, पुरुष, सभी लोग इस काम में लगे हुए हैं। देख सकते हैं कि महिलाएं जो हैं वो किस तरह जो पेड़ कट रहे हैं उस, उसको वो लोग काट काट कर, यानी कुल मिलाकर कहा जाए तो जो महिलाएं का भी बांध बनाने में योगदान हो रहा है। उसके अलावे चंदा करके जेसीबी मशीन मंगाया गया है और जेसीबी मशीन के द्वारा जो ये पॉपलिन कहा जाता है, और जब मिट्टी भरा जाता है उसके बाद किसान खुद फावड़े से इसे बराबर करने का काम कर रहे हैं। ये जो आप देख सकते हैं ये कोई मजदूर नहीं बल्कि ये अपनी फसल को बचाने की एक कवायद चल रही है। हम जानेंगे कि आखिर सिंचाई विभाग का उदासीन रवैया क्यों है। पहले हम दिखाएंगे, ये देखिए कई जगह बिचड़ा लगा हुआ है धान का। आप देख सकते हैं कि ये बिचड़ा है और ये कि, किसान अब बिचड़ा तैयार होने जा रहा है और उसके बाद ये किसान अब धान के लगाएंगे। लेकिन हर साल इनका जो धान होता है की फसल डूब जाती है, क्योंकि हर साल ये फल्गु नदी की जो सहायक नदी है, एक धोबा, महात्माइन, लोकायन, कठौतिया, ऐसी कई नदियां हैं जो कि नालंदा जिला और पटना जिला प्रभावित करती है और कई हर जगह बांध टूट जाते हैं। पिछले साल दोनों जिला मिलाकर कम से कम दस जगहों पर बांध टूटा था और हजारों एकड़ धान की फसल बर्बाद हुई थी। ये किसान देखिए खुद के काम कर रहे हैं।
सर हम लोग बिहरी बिहरी करके मट्टी दबा रहे हैं, इससे भी पूरा नहीं हो रहा है तो हम लोग अपना श्रमदान कर रहे हैं।
कितने दिन किलोमीटर का ये क्या क्या कर रहे हैं आप?
चार किलोमीटर तक का हम लोग का क्षति पहुंचाता है, चार किलोमीटर मीटर तक का एरिया है, उस एरिया में हम लोग मट्टी दबाने का और अपना श्रमदान कर रहे हैं।
ये कैसे कौन कौन लोग इसमें शामिल है? क्या सरकार का भी फंड है?
सरकार का कोई फंड नहीं है, सब पाँच सौ रुपये बीघा के अनुसार से बिहरी किए हैं। जो आज सभी आदमी ने बिहरी दिया है उसका लिस्ट भी देखिए, हम दिखाते हैं।
मतलब एक बीघा वाले को से पाँच सौ।
जी हाँ, सब अपना स्वेच्छा अनुसार दिए हैं, क्योंकि उनको पाँच सौ देने से एक बीघा की फसल का बचाव होता है।
देखिए देखिए ये सभी ये लिस्ट हैं, हम चाहेंगे कि लिस्ट दिखाते हैं। ये सभी का रविंदर महतो, परमानंद महतो, चिदवैया स्वर्गीय, तो ऐसे सब लिस्ट है जो कि कोई ढाई हज़ार, कोई चार सौ, कोई साढ़े सात सौ, कोई पचास रुपया भी देने वाले हैं। तो ये चंदे का लिस्ट ये इन्होंने दिखाया कि ये पूरे जो 400 किलोमीटर का जो बांध बनाया जा रहा है किसानों के द्वारा, उस ये सभी गांव के लोगों के सहयोग से बनाया जा रहा है। अभी हम खड़े हैं अब्दालचक में, उसके बाद शिवचक है, गौरी पुंदा है, ठेगुआ है, ऐसे कई गांव हैं, किसान हैं वो चंदा दे रहे हैं। बीघा के पर एक बीघा पर पाँच सौ रुपया का ये चंदा ले रहे हैं। जिन्हें फसल बचाना है वो जरूर देंगे, क्योंकि हर साल ये लोग परेशान। क्या क्या होता है परेशानी?
परेशानी यही है कि यहाँ पर ही ऊपर से टॉप करता है और टूट जाता है। हर साल टूट गया है, टूटा है किसान लग, सिंचाई विभाग जो था बाढ़ नियंत्रण बनाया गया, लेकिन इस पर एस्टीमेट है कई एक साल बना के दिए हैं, आज तक इस पर नहीं हुआ। इस पर कई बारम्बार है जो एस्टीमेट बनता है बना के दिया जाता है, विभाग द्वारा नहीं बनाए गए।
अच्छा, ये, ये बांध सरकार को तो हर पाँच साल पर मरम्मती का किया जाना।
नहीं, आज ही कहाँ है चंदा बिहरी ग्यारह बारह में फिर लोग चंदा बिहरी
सिंचाई विभाग का क्या रूल है बांध को लेकर?
बांध के लेके दिए हैं, कहते हैं हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन नहीं होता है। एस्टीमेट बना के एस टी ओ स्कूटी सबसे दिलवाते हैं यहाँ से, लेकिन वह है आज तक है।
ए, क्या नाम है?
अनिल कुमार पूर्व मुखिया।
हाँ, क्या बता रहे हैं ये?
पैंतालीस साल मेरा एज हो रहा है, अभी तक इस पर सरकार का एक डेली भी मट्टी नहीं गिरा है। आज तक जो भी किए हैं जो गिरहा से किए हैं। पैंतालीस साल में एक भी डेली सिंचाई विभाग या कोई भी ब्लॉक से कोई भी फंड इस पर नहीं दिया गया है। और हम लोग परेशान हैं, भूखे मर रहे हैं, भूखे मर रहे हैं।
हेलो,
तो हम अपना काम अब अपना बिहरी या कहिए या भीख मांग कर कहिए, हम अपना ये कर रहे हैं आपस में मिल के सब। और दाता दस जो अनुदान मिलता है वो भी है जो नहीं मिले, हम लोग को नहीं मिला, क्षतिपूर्ति भी नहीं
2021 में क्षतिपूर्ति भी नहीं मिला जी।
क्या नाम हुआ?
मिला। दिलीप कुमार।
ये किसान दिलीप कुमार हैं जो कि वो बता रहे हैं कि 45 साल अपने एज में कभी नहीं देखा कि सिंचाई विभाग जो है इनकी बांध की मरम्मती कर, करता। भगवान भरोसे किसान यहाँ पर के हैं। हजारों एकड़ की फसल ऐसे ही हर साल नष्ट होती है। पिछले बार भी बांध टूटा था और एक बांध टूटने से पूरे लगभग पाँच से सात गांव हैं, सभी गांव के तैयार धान नष्ट हो जाते हैं। इस बार तेरह जून से मानसून की शुरुआत हुई है। अभी जो जो मौसम विभाग का जो अनुमान है कि जून में इस बार बारिश ज़्यादा होने की संभावना है। उत्तर बिहार में बाढ़ कई जगहों पर बाढ़ आ चुकी है, यहाँ भी हर साल आती है, लेकिन इससे पूर्व ये लोग तैयारी है कि इस बार इन लोग की कवायद है कि हम हर किसी भी सूरत में धान को डूबने नहीं देंगे।
ये हम अभी अब्दालचक में हैं, हम आगे भी जाएंगे क्योंकि इन लोगों ने बताया कि चार किलोमीटर तक तो ये बांध बना रहे हैं, तो आगे भी जाकर देखेंगे किस तरह ये लोग अपनी फसल को बचाने के लिए कि क्या कवायद कर रहे हैं। दावे तो वो नीतीश सरकार, सरकार बहुत कर रही है किसानों को लेकर, लेकिन जो किसानों की जो हकीकत हमने अभी दिखाया कि किस तरह ब-, छोटे बच्चे से बच्चे भी इस काम में लगे हुए हैं कि किसी तरह अपनी धान की फसल बचाया जाए। तो हम चलते हैं और आगे और आगे भी देखेंगे कि क्या है स्थिति। अब्दालचक के बाद हम अभी यहाँ आए हैं गौरी पुंदा के, ये देख सकते हैं ये नदी है, इसमें ये जब मानसून आएगा तो इसमें पूरा ये सड़क के किनारे तक पानी हो जाएगा। पिछले साल यही बांध है जो आप देख सकते हैं, तो किस यहाँ पर टूटा था और पिछले साल पूरे इलाके का धान खत्म हो गया था। एक यहाँ तक बांध टूटने के बाद लगभग पाँच से सात गांव हैं जिनका फसल पूरी तरह नष्ट हो गया था, दाने दाने के लिए मोहताज हो गए थे। तो सिंचाई विभाग ने इस बांध को तो बना दिया, लेकिन बांध क्यों टूटता है ये किसानों की सबसे बड़ी समस्या है और किसान जो है अभी उसी का निदान कर रहे हैं। बांध हमेशा के लिए न टूटे क्योंकि इसका मुख्य कारण है बांध नीचा है और ये पह-, पहले जो काफ़ी साल पहले पंद्रह से बीस साल पहले बांध जो बनाया गया था उस पर मरम्मती कार्य नहीं होने के कारण हर साल बांध टूटते हैं। तो एक जगह आप सिंचाई विभाग का ये काम देख सकते हैं, लेकिन उसके बाद हम और चाहेंगे कि दिखाएं कि ये जो नया मिट्टी भरा हुआ है ये ग्रामीणों का बनाया हुआ है। ये देख सकते हैं कि ये जो है ये यहाँ से बनाते हुए अब्दाल तक, अब्दालचक तक गए थे और ये पूरा मिट्टी जो आप नई मिट्टी देख रहे हैं ये नई, नई मिट्टी ये ग्रामीणों के द्वारा बनाया गया है। जहाँ जहाँ जब एट ए टाइम टूटता है तो सिंचाई विभाग दिखावे के लिए उस जगह को तो बंद कर देती है, लेकिन इसका निदान पूरी तरह कैसे हो, किसान को हर साल ये इस समस्या न झेलना पड़े, उसको लेकर सिंचाई विभाग ने कभी सूद नहीं लिया और जिसके कारण किसान को इस बार खुद आगे आना पड़ा है और अपने पैसे से चंदा करके और श्रम दान करके ये लोग काम कर रहे हैं। कुछ और भयावह स्थिति है, आगे एक ठेगुआ गांव है, वहां चलेंगे और वहां देखेंगे कि क्या भयावह स्थिति है और किसान उस पर क्या कर रहे हैं। लेकिन एक बात जरूर कहना चाहेंगे कि किसान को अन्नदाता कहा जाता है। हम शहरों में रहकर उसी किसान के बदौलत भोजन कर रहे हैं, लेकिन उन, उनकी जो समस्या है उनको सुनने के लिए सिर्फ कागजों पर ही क्यों रहते हैं, सिर्फ कागज पर ही वादा क्यों होते हैं, क्यों आखिर धरातल पर कोई अधिकारी या मंत्री क्यों नहीं आकर देखते हैं। हम चलते हैं अभी एक और गांव में और वहां दिखाएंगे क्या स्थिति है। अब्दालचक से शुरुआत करते करते हम लगभग साढ़े तीन किलोमीटर यहाँ गौरी पुंदा के पास पहुंच चुके हैं। ये देख सकते हैं बांध है और कभी ये दो हज़ार उन्नीस में ये बांध टूट चुका था, जिस पूरी तरह धान की फसल नष्ट हो गई थी, जिसके बाद शिकायत पर सिंचाई विभाग ने बांध को बांधा था। ये बोरा जो देख रहे हैं सिंचाई विभाग का बांधा हुआ है, लेकिन ये, ये ग्रामीण इसके बाद भी पानी का उफान इतना ज़्यादा हो जाता है कि रिश्ता है और पानी ज़्यादा धान की फसल को नष्ट कर देता है। किसान इस बार कोई चूक नहीं करना चाहते हैं और देख सकते हैं कि बोरा के ऊपर जो है लगभग पाँच से छः फीट जो है मिट्टी अतिरिक्त डाले हैं, क्योंकि किस इस बार कोई रिस्क नहीं लेना चाहते।
हमारे
राकेश जी यही चंदा इकट्ठा कर रहे हैं। कितने लोगों से अभी तक चंदा इकट्ठा किया है?
चंदा के लमसम सभी किसान ने दे दिया है। अब एक आध दो किसान है जो अपना बाद में
कितना चंदा अभी तक वसूली हुआ है?
सवा दो लाख रुपया तक के तहसीली हुआ है, जो नहीं दिए हैं, जो श्रमदान करते करते हैं।
बहुत ऐसे भी किसान हैं जो गरीब हैं, कम खेत है तो श्रम दान करके वो अपने कर रहे हैं।
जी हाँ।
तो ये अभी देख रहे हैं कि जो सर बांध जो बांधा था सरकार, उसके ऊपर भी आप लोग मिट्टी डाल रहे
जी हाँ, डाल दिए हैं ताकि कहूँ से ये नहीं कि नीचा हो जाए। हम लोग देखिए, हम लोग ये मट्टी दिए हैं, ये इससे हम लोग अपना लेवल की मट्टी बराबर अलग पर दे दिए हैं।
हैं। यानी सरकार जो बनाया था आपको बांध जो, जो
यहाँ मैं मेरे लेवल से नीचा था वो, तो हमने उसको अपना लेवल में कर लिया।
ये सभी जगह तो नहीं बनाया, जहाँ टूटा है वहाँ बनाया था।
यहाँ सभी जगह जहाँ टूटा था वहाँ, लेकिन फिर वो नीचा था। मैं ये देखिए आप, मट्टी हम लोग दिवाए हैं जो नीचा था वो, लेकिन हम लोग उसे अपना स्तर से उसको पर भी मट्टी डाल दिए हैं।
हम अब ऊपर चलेंगे और देखेंगे। दे, देखिए किसान राकेश कुमार ने बताया कि ए, ए, कि किस तरह ये लोग सवा दो लाख चंदा इकट्ठा कर लिए हैं। जो सिंचाई विभाग पिछले साल बांध टूटने के बाद मरम्मती का कार्य किया था, लेकिन वह भी मरम्मती अधूरी थी। अभी नई नई मिट्टी पिछले पाँच से छः दिनों से किसान जो है मेहनत कर रहे हैं श्रमदान के जरिए, जेसीबी के जरिए।
हम लोग ग्यारह दिन से लगे हुए हैं।
और किसान बता रहे हैं कि ग्यारह दिनों से लगे हैं। और ये देख सकते हैं कि अभी कि जो पहले से जो था उससे लगभग आठ से दस फीट ज़्यादा ऊंचा किसान खुद कर रहा है। ये जो पूरा खेत देख रहे हैं बिचड़ा लग के तैयार हो चुका है। कुछ दिन में यहाँ धान की खेती होगी। अगर बाद में ये लोग इस बार नहीं करते तो इस बार भी इन लोग की धान नहीं हो पाती। ये क्या सही बात है ना?
यहाँ प्योर सही बात है कि इस हम लोग अपना चंदा भी करके नहीं करते सर, तो इस बार भी मेरा फसल नष्ट हो जाता।
ये है किसानों की, की जो मेहनत इस बार जो क्या कहें रंग लाती है, लेकिन जो सरकार के जो दावे हैं, इन किसानों की मेहनत जो है जो हमने दिखाया, ये सरकार के दावे पूरी तरह फेल करते हैं। सहयोगी सुरजीत के साथ परमानंद सिंह, ABP News पटना।